प्रूजर मोटर्स पर चुका हूं और चोटा मोटा काम है बाइक का जैसे कि ब्रेकशू बदलवाने दे ब्रेकशू मेरे बदले का टाइम भूए आधा तो मैं अभी ब्रेकशू बदलवाँ गा और एक वाइजर का मेरा थोड़ा इसु आ रहा था मैं वाइजर अभी काम ब्रेकशू बदलवाएंगे बाइक अपनी हो गई है एट थाउदन किलोमीटर तो मैं ज़रूरी है ब्रेकिंग बेक सब्से जादा इंपोर्डेंट होती है तो अभी ब्रेकशू कैसे बदलते है बोगी मैं देखूँगा एक्स्टा ब्रेकशू ब्रेकशू यहां से अपन अपने साथ रखना चाहता हूँ तो उसके बाद मैं अपडेट करता हूँ कि आगे क्या क्या काम होगा तो मिलते थोड़ा आगे वीडियो में तो यहार अपने ब्रेकशू निकाल रहे है भाहिया बाहर और दोनों ब्रेकशू आ चुके हैं अपने वह रखे आगला पेचले तो चेक करेंगे घिस गया है क्या हालत है क्या कंडिशन है उसे साब से बदल लेंगे इनको अभी पॉस करता हूँ एक सेड़ तो बाइक की जगा ती निकल लेगी मैं खड़ा हूँ वीच में तो भाईया ने निकाल दिया अपना तो बस चेक करते हैं क्योंकि जब सर्विस कराई थी तो बोला गया था कि 1500 और चलेंगे 1500 के करीब तो चल गई है तो कंडिशन एक बाद देख लेते हैं ब्रेक्शूस की फिर बदलवाते हैं कर दिये हैं अच्छा पीशे के कम कर रहे हैं तो पीशे के अपने हो चुके है चेंज आगे के अभी वहिया कर रहे हैं ब्रेक्शूस अपने डिबर्टी गई ते यह आधा साइज हो गया आप देखे तो और जो अभी आता है वो मैं आपको एक्शल दिखाता हूँ यह है अपने नए वाले यह भी भाईया दिखाएंगे तो इसकी थिकनेस आप देखिए एक यह सिंगल की इसकी थिकनेस और इसकी थिकनेस यह बिल्कुल आधे हो चुके है तो अपने अब बदलेंगे ब्रेक्शूज यह क्या रियर वाले थे तो यह रियर ब्रेक्शूज जो बदल दियें पुराने वाले इसमें डाल दियें भाईया ने यह है दोस्तो तीस रुपे का ब्रेक्शूज पढ़ता है केट रियर का और प्रेंट का भी सेमी रेट है 230-230 अपना 460 रुपे पढ़ जाता है तो लेबर जोड़के लेकिन 1200 पढ़ जाता है लेबर बहुत जादा है तो अभी बस लग गए अपने ब्रेक्शूज अब देखते ह हैं में आपको डिखाता हूं दोडिन देर में कितना खर्का आजाता है कि ब्रेक्शू चेंज करवानेगा अगा तो यहार जैसा अभी मैंने दिखाया अपने दोनों के दोनों ब्रेक्शूज बदल दी हैं ब्रेक्शूज बदलने के बाद एक वाइजर का काम था जो अपना वाइजर है यह थोड़ा देखो मूम्मेंट आ रहा है इसमें अब यह लूज कहां से यह समझ नहीं आ रहा है अब शायद वाइजर के जो रबर सील्ज थे वो चले गए यह हलका सा लूज हो गया यह क्या वाइबरेशन करता तो एक बार यह भी दिखाना है अपना वाइजर इस वाइजर में अच्छल में इस्टी आ रहा है तो एक बार वाइजर में दिखाते हैं उसके बाद फिर निक जिस वजह से यह खराब हो गया था बहुत तो अब बस नए लगा रहे हैं विया सारे के सारी बदलवादिय में नहीं है अब यह सारे नहीं लगेंगे पीस और फिर अपना वाइजर हो जाएगा दुबारा नहीं जैसा यह बेसिक वेरंटेर तो चलो होता ही है एर बेसिक वेरंटेर है एक साइड का जाधा खराब था बाकी सब तो चलो नॉर्मल है अब यह हो जाएगा और वह रहे अपने भाईया वो भी कहरें वीडियो में आना है इस यह रहे वह आपने जूम कर दिया में आपके उपर पर तो चलो बस अब ये वाइजर कश्वा आते हैं फिर अपना बिल करके निकलेंगे घर चलते हैं तो गाइस बन चुका है अपना गेट पास गेट पास के साथ साथ बिल भी आ गया है तो यह रहे अपने दोनों ब्रेक पैड के नाम और यह रहे उनका प्राइस टू थर्टी टू थर्टी इच है यह यह मैंने आपको बताया था और लेबर इस अराउंड तो यह सब जोड के हमारा जो टूटल बिल आया हूँ 661 प्लस 64 रूपीज फॉर दी रबर नट यह देख सकते हैं अप रबर नट अपना गेट पास है रेडी निकलते हैं यहां से पाइक अपनी आगे लग चुकी है तो अभी निकलते हैं यहां से और पॉस्ते फटा फट घर पे तो यार थोड़ा बेसिक इंफोर्मेशन दिया आपको बता चल जाएगा कि आपके सर्विस चेंटर पर क्या कोस्ट करेगा क्योंकि आल राउंड वर्ल्ड भी इंडिया में भी इंडिया में हर जगा पार्ट के प्राइस सेम हैं फोई कम जाता नहीं है तो आपको थोड़ा एक आइडिया लग जाएगा कि यह बेसिक पार प्राइस